Hello friends, welcome to your channel myengineeringsupport. दोस्तों, stairs या staircase मीन्स सीढ़ियाँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे staircase और इसके सभी पार्ट्स के बारे में। मैं आपको staircase के सभी पार्ट्स की डिटेल इमेज के साथ समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आप staircase की सभी टेक्निकल टर्म्स को अच्छे से समझ जाएं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, अंत तक जरूर बने रहें। ओके फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप ये समझिए कि staircase एक स्टेप्स का सीक्वेंस है जो डिफरेंट एलिवेशंस के दो पॉइंट्स को कनेक्ट करने के लिए एक ब्रिज का काम करती है। Staircase का मेन पर्पस एक्सेस प्रोवाइड करना होता है एक फ्लोर लेवल से दूसरे फ्लोर लेवल तक जाने के लिए। ओके दोस्तों, तो आइए अब हम staircase के डिफरेंट पार्ट्स के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहली टेक्निकल टर्म है tread. तो step का जो अपर हॉरिजॉन्टल पोर्शन होता है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, जहां हम अपने पैर रखते हैं सीढ़ियों पर ऊपर या नीचे जाने के लिए, उसे tread कहते हैं। जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं, ये अपर पोर्शन tread है। सेकंड टेक्निकल टर्म है rise या riser. दो लगातार tread के बीच का जो वर्टिकल डिस्टेंस होता है उसे rise कहते हैं। आसान भाषा में कि जो सीढ़ियों की टक्कर होती है, जिस पोर्शन पर हमारा पैर टक्कर मारता है उसे rise या riser कहते हैं। आप ये देख रहे हैं, ये खड़े वाला हिस्सा rise है जो tread के साथ कनेक्टेड रहता है और tread को Support देता है। फोर्थ टेक्निकल टर्म है step. एक tread और riser से मिलकर एक step बनता है। मीन्स step एक riser और tread का कॉम्बिनेशन होता है, ये पूरा एक step है। Step भी डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। कुछ कॉमन टाइप्स के step हैं जिनके बारे में मैं आपको बता देता हूं, जैसे bullnose steps, commode steps, dancing और balancing steps, flyer, round ended step, splayed step और winders. आइए इनके बारे में थोड़ा ब्रीफ में देख लेते हैं। तो सबसे पहले टाइप का step है bullnose step. Bullnose step generally flight के बॉटम में, मीन्स निचले पार्ट में प्रोवाइड किया जाता है, एकदम स्टार्टिंग में, जो न्यूअल के फ्रंट से प्रोजेक्टेड रहता है और इसका एक एंड सर्कुलर क्वाड्रेंट प्लान में खत्म होता है, जैसे कि आप ये इमेज में देख रहे हैं। ये हमारा बुलनोज step है।
सेकंड टाइप का step है कमोड step. कमोड step में जिसमें tread और riser दोनों ही कर्व शेप में है, तो इसे ही हम कमोड step कहते हैं। थर्ड है डांसिंग step. इस step को बैलेंसिंग step के नाम से भी जाना जाता है। ये स्टेप्स एक कॉमन सेंटर से रेडिएट नहीं होते, जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं। ये डांसिंग और बैलेंसिंग step है। नंबर फोर है फ्लायर। यह एक ऑर्डिनरी step है जो रेक्टेंगुलर शेप में होते हैं, जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं कि इन सभी स्टेप्स की शेप रेक्टेंगुलर है। यही फ्लायर स्टेप्स हैं। Number five round ended step. Round ended step एकदम बुलनोज step के सिमिलर ही होते हैं, सिर्फ इनमें फर्क ये होता है कि इन स्टेप्स के एंड सेमी सर्कुलर प्लान में रहते हैं, जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं। नंबर सिक्स है स्प्लेड step. इन स्टेप्स का एक एंड या दोनों एंड भी स्प्लेड होते हैं, मीन्स फैले हुए तिरछे। ये स्प्लेड step की परफेक्ट इमेज है, आप देख सकते हैं। नंबर सेवन है winders step. यह एक टेपरिंग step है जो किसी भी flight की डायरेक्शन चेंज करने के लिए यूज किए जाते हैं। जैसे कि आप इमेज में देख सकते हो कि ये winders हैं जो इस flight की डायरेक्शन चेंज करने के लिए यूज किए गए हैं, थोड़े से टेपर करके। ओके फ्रेंड्स, तो ये हैं सेवन टाइप्स के स्टेप्स। आइए अब हम अपने एक्चुअल टॉपिक को कवर करते हैं। तो हमारी जो नेक्स्ट टेक्निकल टर्म है वह है string. String stair का वह इंक्लाइंड मेंबर होती है जो स्टेप्स के एंड को Support करती है, इसे हम string कहते हैं। String बेसिकली दो टाइप्स की होती है, एक कट और ओपन string और एक क्लोज्ड और housed string. Next technical term है हैंड रेल। तो string के ऊपर इंक्लाइंड रेल को हैंड रेल कहा जाता है। यह string के ऊपर हमारी हैंड रेल है, यह जनरली मोल्डेड होती है जो एक गार्ड रेल के तरह भी काम करती है, जिसे एक कन्वीनियंट हाइट पर प्रोवाइड करना चाहिए ताकि सीढ़ियाँ चढ़ते या उतरते समय इन पर हाथों की पकड़ बन सके। नेक्स्ट टर्म है बैलूस्टर। बैलूस्टर वुड और मेटल से बने वर्टिकल मेंबर्स होते हैं जो string और हैंडरेल के बीच में फिक्स किए जाते हैं हैंडरेल को Support करने के लिए। जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, ये सभी balusters हैं। नेक्स्ट टर्म है बैलुस्ट्रेड और बैरिस्टर। हैंडरेल और बैलुस्टर के कंबाइंड मीन्स पूरे फ्रेमवर्क को बैलुस्ट्रेड और बैरिस्टर कहते हैं। ये पूरा फ्रेमवर्क बैरिस्टर कहलाता है। नेक्स्ट टर्म है flight. Flight स्टेप्स की अनब्रोकन सीरीज को कहते हैं लैंडिंग के बीच में। जैसे ये हमारी टोटल एक flight है और ये दूसरी flight है, ये लैंडिंग है इनके बीच में।
टेंथ टर्म है going. Going दो riser के बीच का फेसिंग से हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होता है, या इसे आप tread की विड्थ भी कह सकते हो। इलेवेंथ टेक्निकल टर्म है headroom. यहाँ headroom को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा पहले pitch को, और pitch को समझने के लिए पहले आपको समझना होगा nosing को। देखिए, अक्सर आपने देखा होगा कि हमेशा tread थोड़ा सा बाहर की तरफ निकला होता है rise से। यही tread की नाक या nosing कहलाती है, जिसे एस्थेटिक और अपीयरेंस के लिए भी प्रोवाइड किया जाता है। तो ये तो है nosing. अब जो इमेजिनरी लाइन बनती है, इस nosing को टच करते हुए उसे लाइन ऑफ nosing कहा जाता है, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। अब बात करें pitch की, तो stair का वह एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन जो stair फ्लोर्स के साथ मिलकर बनाती है उसे pitch कहा जाता है। इस एंगल में वह एंगल भी इंक्लूड होता है जो लाइन ऑफ nosing बनाती है। ओके फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हम headroom की। तो headroom क्या है? हमारी लाइन ऑफ nosing से अपर flight तक का जो वर्टिकल डिस्टेंस होता है उसे headroom कहा जाता है, और किसी भी केस में headroom दो मीटर से कम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ आप लाइन ऑफ nosing समझ गए, pitch समझ गए और headroom समझ गए। आइए अब बात करते हैं हमारी नेक्स्ट टेक्निकल टर्म की, जो है लैंडिंग। तो लैंडिंग दो फ्लाइट्स के बीच में जो हॉरिजॉन्टल प्लेटफॉर्म रखा जाता है उसे लैंडिंग कहा जाता है। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये लैंडिंग है। ये क्यों दी जाती है? क्योंकि लैंडिंग एक तो जब डायरेक्शन चेंज होती है flight की उसे आसान बनाती है, दूसरा stair पर चढ़ते या उतरते समय यूजर के रेस्ट पर्पस के लिए भी लैंडिंग प्रोवाइड की जाती है ताकि आप इस पर आराम कर सकें। नेक्स्ट टर्म है newel post. Newel post एक वर्टिकल मेंबर है, या यह कह सकते हैं कि एक कॉलम की तरह है जो flight के टॉप और बॉटम एंड्स पर दिया जाता है string और हैंड रोल को कनेक्ट करने के लिए। नेक्स्ट टेक्निकल टर्म है रन। तो रन हॉरिजॉन्टल प्लेन में stair की टोटल लेंथ को कहते हैं, जिसमें लैंडिंग भी इंक्लूड होती है। देखिए ये यहाँ से यहाँ तक टोटल रन है, इसे रन कहते हैं। नेक्स्ट है स्कोटिया। स्कोटिया एक एडिशनल फिनिश और मोल्डिंग है, या आप सिंपली इसे ऐसे समझें कि nosing के साथ में कुछ लकड़ी के गुटके लगाए जाते हैं, वो स्कोटिया होते हैं। नेक्स्ट है soffit. Staircase के निचले हिस्से को soffit कहते हैं। ये वाले, ये जनरली सीलिंग या प्लास्टर से कवर किया जाता है। नेक्स्ट है waist. आरसीसी staircase में जो स्ट्रक्चरल स्लैब की थिकनेस होती है उसे हम waist या waist स्लैब कहते हैं।
और लास्ट टेक्निकल टर्म है walking line. Walking line वह अप्रोक्सीमेट लाइन है जिसमें लोग आसानी से सीढ़ियों पर वॉक कर सकते हैं। इसका हैंडरेल के सेंटर से लगभग साढ़े चार सौ एम एम डिस्टेंस होता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये है कंप्लीट डिटेल Staircase के पार्ट्स की। तो आई होप कि अब आप इसे अच्छे समझ गए होंगे और ये जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी या समस्या है तो आप हमें अपने comment कर सकते हैं, आपको रिप्लाई जरूर दिया जाएगा। और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ हमने Staircase की नई सीरीज स्टार्ट की है जिसमें Staircase की वन बाय वन सभी वीडियोज़ आएंगी। तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें अगर Staircase की इस सीरीज को अच्छे से समझना चाहते हैं तो। ओके फ्रेंड्स, चलिए जल्द मिलता हूँ हमारी नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, have a nice day.